देखो इकतीसवां सवाल क्या कह रहा था? इकतीसवां सवाल कह रहा था कि 10 वोल्ट दो वाट के बल्ब को 100 वोल्ट 40 हर्ट्ज की प्रत्यावर्ती धारा स्रोत से जलाना है। दस वोल्ट दो, दो वाट के बल्ब को, यानी ये एक तरीके से दिष्ट धारा है, 100 वोल्ट और 40 हर्ट्ज की प्रत्यावर्ती धारा स्रोत से जलाना है। बल्ब के श्रेणी क्रम में जोड़े जाने के लिए आवश्यक चौक कुंडली का प्रेरकत्व कितना होगा? 10 वोल्ट दो वाट का बल्ब है, बल्ब का जो पाठ्यांक है वो 10 वोल्ट का है और 2 वाट का है, ठीक है। आप जरा सुनो, इस बल्ब का प्रतिरोध कितना होगा और धारा कितनी प्रवाहित हो रही होगी? प्रतिरोध R बराबर होता है V square upon P। V square का मतलब 10 का वर्ग बटे दो और 10 का वर्ग का मतलब हो गया 100 बटे दो और इसका मतलब हो गया कि 50 ओम का प्रतिरोध है। और इसमें बहने वाली धारा I बराबर होती है P upon V। P का मान है दो, V का मान है दस, जीरो दशमलव दो एम्पियर की धारा बह रही है। इसे प्रत्यावर्ती जो स्रोत है वो V बराबर दिया है आपका 100 वोल्ट, 100 वोल्ट पर चलाया जा रहा है, जिसकी आवृत्ति कितनी है? आवृत्ति है 40 हर्ट्ज, ठीक है। आवृत्ति कितनी है? 40 हर्ट्ज है। तो इसके श्रेणी क्रम में, श्रेणी क्रम में एक कुंडली जोड़ी गई, एक कुंडली जोड़ी जाती है, एक कुंडली जोड़ी जाती है जिसका प्रेरकत्व एल है, जिसका प्रेरकत्व एल है, ठीक है। आगे बात समझ में? अब जरा सुनो, तो एल हमें निकालना है। एल निकालने के लिए हमें एक्सएल चाहिए होगा, एल निकालने के लिए हमें एक्सएल चाहिए होगा। तो परिपथ की धारा कितनी आ जाएगी? परिपथ की धारा है आपके पास में जीरो दशमलव दो एम्पियर। एक्सएल निकालने के लिए हमारे पास में सूत्र होता है XL square plus R square बराबर वी अपॉन आई स्क्वायर.
ठीक है, यानी कि जेड स्क्वायर और जेड बराबर वी अपॉन आई. वी है आपके पास में 100 वोल्ट प्रत्यावर्ती धारा स्रोत और आई का मान है ज़ीरो दशमलव दो का वर्ग बराबर X L square, X L का पता नहीं है, X L square plus R, R का मान है आपके पास में पचास, तो ये हो जाएगा पचास का वर्ग। दशमलव करेंगे एक जीरो बढ़ेगा, दो से काटेंगे पचास आएगा, पचास नहीं पाँच सौ, पाँच सौ का वर्ग करेंगे कितना आएगा, पाँच सौ का वर्ग करेंगे तो दो लाख पचास हजार बराबर एक्स एल स्क्वायर प्लस पच्चीस सौ। ठीक, पच्चीस सौ घटा देंगे इसमें से तो ये बचेगा जीरो जीरो और दस में से पाँच गए तो पाँच, फिर दस में से तीन गए तो सात, यहाँ पे आ जाएगा चौबीस दो लाख सैंतालीस हजार पाँच सौ एक्स एल स्क्वायर आ गया। तो एक्स एल बराबर कितना आएगा, एक्स एल बराबर कितना आएगा, इसका ले लेंगे हम लोग वर्गमूल, इसका वर्गमूल कितना आएगा, एक्स एल स्क्वायर, एक्स एल का वर्गमूल लेंगे तो आ जाएगा रूट कितना, दो लाख सैंतालीस हजार पाँच सौ। ठीक है, इसका वर्गमूल लो भाई साहब फटाफट, दो लाख सैंतालीस हजार पाँच सौ, दो लाख सैंतालीस हजार पाँच सौ इसका वर्गमूल, दो लाख सैंतालीस हजार पाँच सौ, चार सौ संतानवे दशमलव उनचास आएगा। कितना आएगा, चार सौ संतानवे दशमलव उनचास, ये एक्सएल का मान आ गया लगभग। ठीक है, अब हमें निकालना है क्या, अब हमें निकालना है एल का मान, और एक्सएल बराबर होता है टू पाई एफ एल बराबर एक्सएल, एक्सएल का मान चार सौ संतानवे दशमलव उनचास, तो एल बराबर कितना आ जाएगा, चार सौ संतानवे दशमलव उनचास बटे दो गुणा पाई का मान आ जाएगा तीन दशमलव एक चार, और एल का मान, एल का मान निकालना है, बटे में जाएगा एफ, एफ का मान दिया है चालीस। ठीक है, तो ये आएगा चार सौ संतानवे दशमलव उनचास बटे चालीस, मतलब चालीस दूनी अस्सी, और अस्सी का गुणा तीन दशमलव एक चार से करेंगे तो यह आ जाएगा जीरो। ठीक है, फिर आठ का गुणा करेंगे तो आठ चौको बत्तीस, बत्तीस की दो हासिल तीन, और आठ एक आठ तीन ग्यारह, एक आठ आठ तीन चौबीस और एक पच्चीस, दो सौ इक्यावन दशमलव बीस आया। दे दो बेटा भाग जरा, चार सौ संतानवे दशमलव उनचास में दो सौ इक्यावन दशमलव दो जीरो का भाग देंगे, चार सौ संतानवे दशमलव four nine upon two five one point two zero. ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा आपका, हम्म, एक दशमलव नौ आठ इतना हेनरी। चेक कर लो, कितना आया? एक दशमलव नौ आठ हेनरी। ठीक है? तो इस तरीके से लगना है सवाल। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग देखते हैं। थर्टी टू। ठीक, इसमें एक डायग्राम एल जुड़ा हुआ है, आर जुड़ा हुआ है। ये हो गया आपके पास में एल और ये हो गया आपके पास में आर. ठीक है, इसके साथ में प्रत्यावर्ती धारा स्रोत भी जुड़ा है 200 वोल्ट का। ये हो गया प्रत्यावर्ती धारा स्रोत 200 वोल्ट का। ठीक है, ये हो गया। ये है आपके पास में एल और ये है आपके पास में आर. ठीक है, इसके बाद में आर के सिरों के मध्य जो विभवांतर है वो 120 वोल्ट है। ठीक, आर के सिरों के मध्य विभवांतर 120 वोल्ट है और एक एम्पियर की सर्किट में धारा बह रही है। अब क्वेश्चन ने क्या कहा है? क्वेश्चन ने कहा है संलग्न चित्र में प्रदर्शित प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में एक प्रतिरोधहीन चौक कुंडली एल, यानी चौक कुंडली का प्रतिरोध बिल्कुल नहीं है, एल तथा एक प्रतिरोध आर है। प्रतिरोध के सिरों का विभवांतर 120 वोल्ट है तथा परिपथ में आरोपित विद्युत वाहक बल 200 वोल्ट नापा जाता है। परिपथ में आभासी धारा एक एम्पियर है। आभासी धारा मतलब I R M S कहलाती है। ठीक है, वही आई कहलाएगी, वही I R M S कहलाएगी। एक एम्पियर नापी जाती है। तो नंबर एक, कुंडली के सिरों का आभासी विभवांतर, कुंडली के सिरों का आभासी विभवांतर यानी वी एल का मान हमें ज्ञात करना है। ठीक है, वी एल का मान हमें ज्ञात करना है। दूसरी बात हमें क्या ज्ञात करना है, नंबर दो पर परिपथ की सकल प्रतिबाधा। सकल प्रतिबाधा का मतलब आप लोगों की शक्ल नहीं, ये वो शक्ल नहीं है जो शक्ल आप लोग समझ रहे हैं, और आप लोगों की शक्ल इतनी अच्छी है नहीं है, पहली चीज ये है। सकल आय का मतलब होता है, सकल आय नहीं मतलब सकल प्रतिबाधा, तो सकल प्रतिबाधा का मतलब होता है जेड, यानी परिपथ का तुल्य प्रतिरोध कितना होगा। ठीक है, दूसरा कुंडली का प्रतिरोध कितना होगा। ठीक है, कुंडली का प्रतिरोध, कुंडली का प्रतिरोध मतलब एक्सएल कितना होगा। ठीक है, ये तीन चीजें हमें निकालना है कि कुंडली का प्रतिरोध कितना होगा। ठीक, अब जरा समझते हैं ये दोनों कौन से क्रम में जुड़े हैं बेटा? ये दोनों श्रेणी क्रम में जुड़े हैं। कौन से क्रम में? श्रेणी क्रम में। इसमें धारा का मान कितना है? एक एम्पियर है, और वोल्टेज are के सिरों के मध्य कितना है? 120 वोल्ट का विभवांतर है। कितना है? 120 वोल्ट का विभवांतर है। सबसे पहले हमें वीएल का मान चाहिए। परिपथ का परिणामी विभवांतर क्या होता है बेटा? We square बराबर V L square plus V R square. बोलो होता है कि नहीं? We square बराबर V L square plus V R square. V क्या है? 200 वोल्ट दिया गया है, 200 का वर्ग कर देंगे। वी एल हमें चाहिए है, स्क्वायर कर देंगे, plus V R, V R का मान कितना है? 120 वोल्ट। किसी को कोई दिक्कत नहीं। तो यह आ जाएगा कितना आपका? चालीस हजार बराबर में आ गया वी एल स्क्वायर प्लस में आ गया बारह बारह में एक सौ चवालीस, इतना। ये एक लाख सॉरी चौदह हजार चार सौ घट जाएगा चालीस हजार से, तो कितना बचेगा?
ज़ीरो ज़ीरो और ये आ जाएगा छः और ये आ जाएगा पंद्रह ना आएगा वी एल स्क्वायर, यानी पंद्रह हज़ार छह सौ बचा। ठीक? चालीस हज़ार से चौदह हज़ार चार सौ, नहीं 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 सॉरी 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 एक मिनट एक मिनट। हाँ ये तीन हो गए और चौदह में से
चालीस में से चौदह
चालीस में से चौदह कहाँ जाएँगी? चालीस में से पंद्रह ना जाएँगी?
अरे पंद्रह घटा लो।
चालीस में से पंद्रह जाएँगी तो कितने बचेगा? पच्चीस। ठीक है, पच्चीस हज़ार छह सौ आ गया। पच्चीस हज़ार छह सौ को हम लिख सकते हैं एक सौ साठ का वर्ग। ठीक है, सोलह का ही तो होता है, पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस। तो वी एल बराबर हमारे पास में कितना आ जाएगा? एक सौ साठ वोल्ट। चेक कर लो, ये आ गया एल के सिरों के मध्य विभवांतर। क्लियर आ गया ना? अब निकालना है जेड यानी कि परिपथ की प्रतिबाधा। क्या निकालना है? परिपथ की प्रतिबाधा। परिपथ की प्रतिबाधा जेड बराबर होता है we upon आई। क्या होता है? We upon आई। कभी कभी बोल भी दिया करो तो परिपथ का तुल्य प्रति विभवांतर कितना है? 200 और आई का मान कितना है? एक। तो Z बराबर कितना आया? 200 ओम। बोलो आया कि नहीं? बोलो हाँ। तीसरा क्वेश्चन एक्सएल का मान निकालना है। क्या निकालना है? एक्सएल का मान निकालना है। परिपथ की प्रतिबाधा तो भाई आई गई। और आर का मान दिया है। कहाँ दिया है? दिया है। अरे कहाँ दिया भाई आर का मान? 120 वोल्टेज दिया है आर के सिरों के मध्य। आर के सिरों के मध्य वोल्टेज दिया है। अरे दिया है हाँ दिया है। अपनी अपनी शक्ल दिया है। तो एक्सएल का मान क्या हो जाएगा भाई? एक्सएल बराबर हो जाएगा एक्सएल बराबर हो जाएगा V L upon I. XL मतलब एल का प्रतिरोध। प्रतिरोध बराबर विभवांतर बटे धारा। वीएल का मान कितना आया था? 160 धारा कितनी थी? एक। एक्सएल बराबर कितना आ गया? ओम। कौनो दिक्कत? कहीं की दिक्कत? अरे तो हाँ और आहाना में कुछ तो अंतर रखा करो। थर्टी थ्री ठीक है? चलो थर्टी थ्री देखते हैं। एक प्रतिरोधहीन चौकुंडली तथा एक ओमी प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। मतलब कि एल आर श्रेणी क्रम में है। श्रेणी में है। बोलो समझ आ गया ये? एल आर श्रेणी क्रम में है। इसके बाद इन्होंने कहा है, जोड़े जाते हैं तथा उनके सिरों के बीच उपलब्ध विभवांतर 150 और 200 है। 150 है और अरे भाई वी एल है 150 वी आर है 200 आर के सिरों के मध्य उत्पन्न विभवांतर और एल के सिरों के मध्य उत्पन्न विभवांतर। ठीक है, यदि परिपथ में आभासी धारा एक एम्पियर, आई का मान कितना? एक एम्पियर है। आई का मान कितना है? एक एम्पियर। परिपथ की प्रतिबाधा क्या होगी? It's so simple.
Z बराबर होता है आई, Z बराबर होता है V upon I. Z बराबर V कैसे निकालोगे? ऐसे निकालेंगे। कैसे निकालेंगे? ऐसे निकालेंगे। वी एल वी आर दिया है, V आ जाएगा, V upon I बराबर Z, V upon I बराबर Z। कौन दिक्कत हो तो बताओ। अगला क्वेश्चन चलते हैं थर्टी फोर। थर्टी फोर एक सर्किट बना है, एल आर सर्किट दिया गया है, ठीक है। ये दिया गया है एल और यहाँ दिया गया है आर। एल कितना है, आर कितना है, ये प्रत्यावर्ती वोल्टेज स्रोत यानी प्रत्यावर्ती धारा स्रोत हो गया, ठीक है। ये एल है, ये आर है। एल के सिरों के मध्य उत्पन्न विभवांतर 240 और इसके मध्य 100, ये हो गया 240 वोल्ट और ये हो गया 100 वोल्ट, ठीक है। अब भाई साहब का कहने का मतलब ये, संलग्न चित्र में एक प्रेरक प्रेरकत्व कुंडली एल व प्रतिरोध आर में दो एम्पियर की धारा बह रही है। आई बराबर धारा लिख दो दो एम्पियर। इस सर्किट में कितने एम्पियर की धारा बह रही है? दो एम्पियर की धारा बह रही है, ठीक है। तो नंबर एक में उसने क्या कहा है, दो एम्पियर की धारा बह रही है, प्रत्यावर्ती धारा स्रोत की वोल्टता, प्रत्यावर्ती धारा स्रोत की वोल्टता यानी पूरे सर्किट का वी क्या है और पूरे सर्किट का जेड क्या है, और पूरे सर्किट का जेड क्या है। सो सिंपल, we क्या है, वी ये है, क्या है, ये है, we square बराबर V L square plus V R square आ गया। अब जब वी आ गया तो Z बराबर होता है V upon I, V upon I, V upon I, V upon I. Is a simple question. Thirty five question number. Any doubt? अरे तो हाँ ना तो बोल दिया तो। पैंतीसवां सवाल, पैंतीसवें में भी एक सर्किट दिया है, ठीक है। एल है, आर है, प्रत्यावर्ती धारा स्रोत है, ठीक है। क्या गुनगुना रही हो बिटिया, ये निकालना है आप लोगों को। चलो भाई, आर दिया है, एल दिया है, एल बराबर जीरो दशमलव एक हेनरी, जीरो दशमलव एक हेनरी, और आर का मान दिया है सौ ओम, आर बराबर कितना ओम, सौ ओम, और प्रत्यावर्ती वोल्टेज स्रोत भी कछु कछु दो है, दस साइन सौ टी, दस साइन सौ टी, एक हजार टी, एक जीरो दिखाई नहीं है हमें। अच्छा, दिए गए प्रत्यावर्ती परिपथ धारा परिपथ में ज्ञात कीजिए। नंबर एक प्रेरकत्व एल, एल का प्रतिघात। नंबर एक क्या ज्ञात करना है भाई, एक्स एल ज्ञात करना है।
एल का प्रतिघात।
नंबर दो क्या ज्ञात करना है, संपूर्ण परिपथ की प्रतिबाधा जेड ज्ञात करना है। और क्या ज्ञात करना है, परिपथ में धारा का शिखर मान आई जीरो ज्ञात करना है। और क्या ज्ञात करना है, लगाई गई वोल्टेजता तथा परिपथ के बीच कलांतर, भाई फाई ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है, फाई ज्ञात करना है, ठीक है। इतनी चीजें हमें ज्ञात करना है, तो चलो यहाँ से हम ज्ञात करना स्टार्ट करते हैं।
ठीक है, अब ये क्वेश्चन पहुँचा यहाँ। कहा?
यहाँ।
यहाँ। देखो, V बराबर दस साइन सौ एक हज़ार टी है कि नहीं है? बोलो है ना? तो हम लिखेंगे V बराबर दस साइन एक हज़ार टी की तुलना किससे कराएँगे? V बराबर V zero sine omega T से। तो यहाँ से V zero बराबर हमारा निकलेगा दस और ओमेगा बराबर निकलेगा एक हज़ार। सबसे पहले क्या चाहिए? एक्सएल चाहिए। अब हम छोड़ रहे हैं, सबसे पहले क्या चाहिए? एक्सएल बराबर क्या होता है? ओमेगा एल। एक्सएल बराबर ओमेगा का मान एक हज़ार, एल का मान ज़ीरो दशमलव एक हेनरी तो सौ आ गया। बोलो आ गया कि नहीं? दूसरी कहानी, Z का मान क्या निकालना है हमको? Z का मान निकालना है। अब Z का मान निकालने के लिए अगर हमें धारा का मान पता चल जाए तो Z का मान हम आसानी से निकाल सकते हैं, या Z का मान हम ऐसे निकाल सकते हैं। देखो बेटा एक्सएल आ गया, एक्सएल आ गया, आर का मान सौ हम दिया था, बोलो दिया था कि नहीं? तो Z बराबर कितना होता है? Root R square plus XL square, बोलो आ जाएगा ना? चलो तीसरा पॉइंट देखते हैं। तीसरा पॉइंट क्या है? आई जीरो। आई जीरो बराबर we zero बटे जेड, क्योंकि z बराबर होता है we zero बटे आई जीरो, we zero बटे आई जीरो। तो जब आई जीरो निकालना है तो we zero हमारे पास में है दस वोल्ट और z का मान हम यहाँ से निकाल चुकेंगे, ये भी निकाल लेना है। चौथा क्या है? कलांतर। क्या है कलांतर? मतलब टेन फाइव। टेन फाइव बराबर क्या है? एक्सएल अपॉन आर. तो एक्सएल रख देना और बटे में सौ रख देना, जितना आ जाएगा तो वो कलांतर आ जाएगा। कोई problem? Next question thirty six, ठीक है चलो थर्टी सिक्स में कहा है एक ओम प्रतिरोध, जैसा जैसा कहे वैसा वैसा करते जाओ। एक ओम प्रतिरोध तथा जीरो दशमलव जीरो एक हेनरी प्रेरकत्व, एल बराबर जीरो दशमलव जीरो एक हेनरी प्रेरकत्व हो गया। ठीक है कि श्रेणी परिपथ से 200 वोल्ट की प्रत्यावर्ती धारा वोल्टेज लगाया जाता है, ये हो गया 200 वोल्ट। ये आर और एल श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, समझ में आ रहा है? अच्छा, श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं जिसकी आवृत्ति 50 हर्ट्ज है। ये हो गया 50 हर्ट्ज भाई साहब। ठीक है, अब इन्होंने क्या कहा है? नंबर एक परिपथ का प्रतिघात, मतलब नंबर एक में निकालना है एक्सएल का मान। ठीक है, नंबर दो निकालना है जेड, नंबर दो निकालना है जेड, नंबर तीन निकालना है आई धारा का मान, है ना? आई धारा का सो सिंपल। अरे भाई एक्सएल बराबर two pi F L, XL बराबर two pi F L, Z बराबर XL square plus R square root में, और आई बराबर V upon Z. Very simple. Thirty seven question देखें हम लोग। थर्टी सेवन में एक ये दिया गया है प्रत्यावर्ती धारा स्रोत और इसके साथ में जोड़ रखा है इसने एल और आर को। किसको भाई? एल को जोड़ रखा है और आर को जोड़ रखा है, ठीक है, ये आर को जोड़ रखा है। अब जरा समझो, ये प्रत्यावर्ती वोल्टेज स्रोत भी दे रखा है, V बराबर 400 कितना, साइन तीन सौ टी, साइन तीन सौ टी, और एल आर में क्या दे रखा है, एल का मान जीरो दशमलव एक, जीरो दशमलव एक हेनरी, और ये दे रखा है चालीस ओम। कोई दिक्कत? जरा समझो बात को बेटा। V बराबर V zero sine omega T से तुलना करेंगे, V zero आ गया चार सौ, ओमेगा आ गया तीन सौ, बिल्कुल ठीक इस तरीके से, ठीक है। L का मान दे रखा है, R का मान दे रखा है, ठीक है। अब उसने पूछना क्या है, उसने पूछना है कि नंबर एक परिपथ में प्रवाहित धारा धारा का अधिकतम मान, I का मान निकालना है नंबर एक में, ठीक है। मैक्सिमम वैल्यू क्या है, तो I बराबर हम कैसे निकालेंगे, I बराबर हम कर देंगे V upon Z, या सीधी सी बात यह है कि I बराबर हमें निकालना है, हाँ तो XL दिया नहीं है यहाँ पर, R दिया है, R दिया है, लेकिन यहाँ पर तो V नहीं दिया है, ठीक है। तो अधिकतम मान अपन को चाहिए अभी, तो अभी रुकेंगे थोड़ा सा। दूसरा है परिपथ में प्रवाहित धारा का वर्ग माध्य मूल मान, ये आई जीरो निकालना है और वर्ग माध्य मूल मान मतलब I R M S निकालना है। और इसके बाद क्या निकालना है, नंबर तीन में वोल्टता और इसके बीच में कलांतर यानी कि फाई का मान निकालना है। अब देखो बेटा आई जीरो कैसे निकालोगे, आई जीरो के लिए we zero तो दिया है लेकिन Z नहीं दिया, तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, L दिया है, ओमेगा दिया है, XL निकाल लेंगे। जब XL आ गया फिर R दिया था, R और XL से, R और XL से हमारा क्या निकल जाएगा, इस तरीके से Z निकल आएगा। तो आई जीरो बराबर क्या आ जाएगा, आई जीरो बराबर आएगा V upon I zero बराबर V upon we zero आ जाएगा। तो ये आई जीरो का मान निकल आया। फिर I R M S चाहिए था, तो I R M S प्रत्यावर्ती वोल्टेज देख लो कितना है, और परिपथ की धारा अपन निकाल ही चुके हैं, तो I R M S आ जाएगा। फिर कलांतर, तो कलांतर आप जानते हैं टेन फाइव बराबर क्या होता है, एक्सएल अपॉन are होता है। तो एक्सएल आप निकाल चुके हैं और आर आपके पास में चालीस सौ में, तो ये भी कहानी खत्म हो गई, ठीक है। थर्टी एट देखें, थर्टी एट में भी एक डायग्राम है, एल आर, ये दे रखा है एल और ये दे रखा है आर और ये है प्रत्यावर्ती वोल्टेज स्रोत। ठीक है भाई, एल का मान है ज़ीरो दशमलव एक हेनरी, यह है चालीस, ज़ीरो दशमलव एक हेनरी और यह है चालीस ओम। ठीक, प्रत्यावर्ती वोल्टेज कितना है? दो सौ साइन तीन सौ टी, वी बराबर दो सौ साइन तीन सौ टी। देखो भाई, ओ बेटा रो, we zero दो सौ है, ओमेगा तीन सौ है, एल ज़ीरो दशमलव एक है, आर का मान चालीस है, राइट। पूछ क्या रहा है इसमें? Thirty eight question, thirty eight question में पूछ रहा है परिपथ की प्रतिबाधा, अमीटर का पाठ्यांक मतलब आई और शक्ति गुणांक यानी कॉस फाई। सबसे पहले निकालना है अपने को प्रतिबाधा। प्रतिबाधा तो आप निकाल ही लोगे, कैसे निकालोगे प्रतिबाधा? प्रतिबाधा निकालने के लिए आर दिया है, एक्सएल निकालो, प्रतिबाधा आ गई। प्रतिबाधा के बाद उसने कहा है कि अमीटर का पाठ्यांक मतलब आई का मान निकालना या I R M S उसी को कहते हैं। तो आई का मान निकालने के लिए क्या कर दोगे? वी ज़ीरो अपॉन जेड कर दो, ये आ गया। तीसरा शक्ति गुणांक, शक्ति गुणांक कोई बता सकता है हमको कि शक्ति गुणांक किसे कहते हैं? शक्ति गुणांक पावर कॉफिशिएंट किसे कहते हैं? एनीबडी, कोई भी बंदा या बंदी बताए कि क्या कहलाता है। हम्म, है ना? है ईटा? ईटा क्या होता?
ईटा ईटा को ईटा।
औसत शक्ति क्षय नहीं पड़ी आप लोगों ने, जिसमें एक जगह था केवल प्रतिरोध जोड़ना और एक जगह था आर के साथ में एल भी जोड़ते हैं। जब हमने निकाला था पी बार बराबर वी आर एम एस गुणा I R M S गुणा कॉस फाई, जहां कॉस फाई एक शक्ति गुणांक है। तो तुम लोग हो एक नंबर के नालायक, साथ में गधे भी हो। कॉस फाई और कॉस फाई का मान निकालना है, तो कॉस फाई का मान निकालने के लिए पहले मैं टेन फाई से फाई निकालना होगा। टेन फाई बराबर एक्सएल अपॉन are, तो जब फाई आ जाएगा तो फाई का मान यहाँ रख देंगे तो कॉस फाई निकल करके आ जाएगा। तो किस्सा हो गया खत्म, नॉटेड।